और वॉर जोन से इस वक्त की एक और बेहद अहम अपडेट सामने आ रही है। रूस और ukraine जंग के बीच अमेरिका की जो टेंशन है वो बढ़ गई है।
बिल्कुल, टेंशन उस वक्त तक बढ़ गई जब रूस का एक जहाज अमेरिका के हवाई द्वीप के करीब से गुजर रहा था। हवाई के पास रूस के जहाज को देख जाने के बाद Red Alert यहां पर जारी कर दिया गया है।
पुतिन की नई चाल से चौकन्ना अमेरिका। biden के मिलिट्री बेस पर पुतिन की नजर। रूसी जासूस से Red Alert. रूस और ukraine के बीच युद्ध के करीब ग्यारह महीने हो गए। दोनों ओर से वार पलटवार का दौर जारी है। ukraine में ताबड़तोड़ हमले से भारी तबाही हो चुकी है। ukraine को नेटो से सैन्य और आर्थिक मदद भी मिलना जारी है, जिसमें सबसे बड़ा योगदान अमेरिका का है। इस बीच दावा किया जा रहा है कि रूस ने अमेरिका के लिए नई परेशानी खड़ी कर दी है। बताया गया कि ukraine युद्ध की वजह से बढ़ते तनाव के बीच रूस का जहाज अमेरिका के हवाई के पास देखे जाने के बाद Red Alert घोषित कर दिया गया। अमेरिकी कोस्ट गार्ड ने रूसी जहाज का एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर जारी किया, जो प्रशांत महासागर में मौजूद हवाई के द्वीपों के बेहद करीब पहुंच गया था। और जैसे ही अमेरिकी कोस्ट गार्ड के जवानों को इस बात का पता चला, उन्होंने Red Alert जारी कर दिया। मतलब यह कि रूस के जहाज पर सभी अमेरिकी एजेंसियां अलर्ट हो गईं, क्योंकि ukraine पर हमले के बाद से ही अमेरिका और रूस एक दूसरे को फूटी आंख नहीं भा रहे हैं। पुतिन के लाख मना करने के बाद भी अमेरिका जंग के शुरुआत से ही ukraine का सहारा बनकर खड़ा है। अमेरिका ukraine को हथियारों की खेप लगातार पहुंचा रहा है। अब तो वो ऐसे हथियार भी ukraine को दे रहा है जो रूस के लिए काल साबित हो सकते हैं। इसी वजह से रूस और अमेरिका के बीच तनाव चरम पर है। ऐसे ही तनाव के बीच रूस का जहाज अमेरिका के हवाई के पास देखा गया, जिसके बाद अमेरिका पूरी तरह चौकन्ना हो गया। उसके कोस्ट गार्ड के जवानों ने रूसी जहाज पर अपनी नजर टिका दी। हालांकि अमेरिका के मुताबिक यह रूस का एक सामान्य मिलिट्री जहाज था, कोई जंगी जहाज नहीं, और इसी वजह से उसके खिलाफ कोई सख्त कदम नहीं उठाया गया, क्योंकि अमेरिका के मुताबिक अंतर्राष्ट्रीय नियमों के हिसाब से सेना के सामान्य जहाज उसके इकोनॉमिक एक्सक्लूसिव जोन से होकर आ और जा सकते हैं। लेकिन फिर भी रूस के जहाज से अमेरिकी कोस्ट गार्ड ने अपनी निगाह नहीं हटाई, क्योंकि ऐसी आशंका जताई गई कि रूसी जहाज को हवाई में मौजूद अमेरिकी सेना के कई बेसों की खुफिया जानकारी जुटाने के लिए भेजा गया था।
अमेरिका के हवाई में एक दो नहीं बल्कि कुल ग्यारह मिलिट्री बेस मौजूद हैं। इनमें उसकी नौसेना का बेस पर्ल हार्बर शामिल है, जबकि अमेरिकी वायुसेना का बड़ा बेस हिकम भी वहीं है। और इसी वजह से अमेरिका ने रूसी जहाज को हवाई के द्वीपों के पास से गुजरता देख Red Alert जारी कर दिया। वहीं दूसरी ओर रूस यूक्रेन के कई इलाकों पर कब्जे के लिए ताबड़तोड़ हमले कर रहा है। सोलेदार पर रूस ने कब्जा कर लिया है, लेकिन सोलेदार के ही करीब बखमुत में तबाही वाली जंग जारी है।